Hello friends, welcome to CodeMeta channel. Last video में हमने बात की थी कमेंट्स पे कि किस तरीके से कमेंट आपको बैकएंड में देखने को मिलते हैं या फ्रंट एंड से आप कर सकते हैं मैसेज, फीडबैक दे सकते हैं। इस वीडियो में हम बात करते हैं plugins की कि plugins किस तरीके से बैकएंड से अपडेट होते हैं या अपलोड होते हैं। उसके लिए चलते हैं हम हमारे plugin section के अंदर। यहाँ पे हमारे पास दो टैब होती हैं, इंस्टॉल्ड plugin और एक ऐड न्यू। इंस्टॉल्ड plugin में लिस्ट में वो आते हैं जो हमने plugin इंस्टॉल कर रखे होते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट WordPress हमें plugin देता है hello Dolly and Akismet. Akismet basically use होता है स्पैमिंग को रोकने के लिए। जैसा कि मैंने कमेंट सेक्शन में बताया था कि आपके हैकर्स क्या करते हैं, जो आपकी एपीआई होती है उसको हैक करके उसके अंदर ऑटो कमेंट्स ऐड कर देते हैं, जो ऑटोमेटिकली आपके पास रिक्वेस्ट भेजते रहते हैं और कमेंट आते रहते हैं। उन्हें रोकने के लिए आप इसका यूज़ कर सकते हैं, इसे एक्टिवेट कर सकते हैं। इसकी एपीआई की होती है, आपको वो ऐड करनी होती है। बिसाइड that आप क्या कर सकते हो, नया plugin भी ऐड कर सकते हो जो कि स्पैमिंग को रोकता हो। एक स्पैम plugin हम अभी ऐड करेंगे जिसमें हम सीखेंगे किस तरीके से नया plugin बैकएंड से ऐड होता है और एक्टिवेट होता है। अभी देखते हैं हम कि ये हमारी लिस्ट थी, ठीक। हमने क्या किया, plugin को जब भी हमें कुछ देखना होता है तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक्टिवेट और डिलीट plugin नाम की चीज़ होती है। जब आप डिलीट करोगे तो वो क्या करता है, आपकी इस लिस्ट से हट जाता है। जैसा कि मैं इसको क्लिक करता हूँ, डिलीट किया तो ये इसने एक मैसेज बोला, इसको क्लिक किया, ये plugin क्या हुआ, आपकी लिस्ट से भी हट गया और आपकी फाइल से भी हट जाएगा, जो plugins डायरेक्टरी होती है उधर से। अब क्या करते हैं हम, अगर हम एक्टिवेट पे क्लिक करते हैं तो ये पेज लोड होगा और ये plugin एक्टिवेटेड हो जाएगा। ठीक, ये plugin क्या होता है, अपने अपनी सेटिंग के अकॉर्डिंगली दिखता है। जब हम हेलो डॉली को एक्टिवेट किया तो हमारे पास ये व्यू डिटेल्स देखने की आई कि व्यू डिटेल्स कैसे करते हैं। ठीक है, अगर किसी plugin की डिटेल देखनी होती है तो हम ये देख सकते हैं कि किस तरीके का plugin है, वो क्या-क्या करता है। ठीक है, ये एक्टिवेट कब होता है और कब नहीं होता है। ठीक, अब ऐसा करते हैं हम हमारे इस plugin को डीएक्टिवेट करते हैं और एक नया plugin इंस्टॉल करते हैं। क्लिक करते हैं ऐड न्यू के ऊपर। यहाँ पे आपको बहुत सारे plugin मिलेंगे, यहाँ पे आप plugin को इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पे हम क्या करते हैं, सबसे पहले देखते हैं एक Jetpack नाम का plugin देख लेते हैं। इसको जब हम क्लिक करते हैं तो आप देखोगे कि इंस्टॉलिंग चल रही है। ये क्या करेगा कि आपकी जो plugins की डायरेक्टरी है, WordPress की डायरेक्टरी, वहाँ पे plugins फोल्डर के अंदर Jetpack नाम का एक फोल्डर क्रिएट करेगा और सारी जो जितनी भी फाइल्स है अपनी वहाँ पे ऐड कर देगा। सीम्स टेकिंग सम टाइम, क्योंकि ये क्या हो रहा है, पहले डाउनलोड होगा और फिर इंस्टॉल होगा एक्चुअल में।
यहाँ पे कुछ सेक्शंस होते हैं, जैसे कि एक पॉपुलर सेक्शन होता है, एक रिकमेंडेड सेक्शन होता है और फेवरेट सेक्शन होता है। पॉपुलर में पॉपुलर plugin आते हैं, रिकमेंड में जो ज़रूरी होते हैं plugins वो दिखते रहते हैं, फेवरेट में अगर आपने कुछ बुकमार्क किए हैं तो। यहाँ पे अब क्या करते हैं, इस plugin को यहाँ से एक्टिवेट कर देते हैं, क्लिक करते हैं एक्टिवेट के ऊपर। क्या होगा, ये एक नया टैब क्रिएट कर देगा, ये रहा Jetpack. ठीक है, जैसा कि मैंने कहा कि अपनी सेटिंग के अकॉर्डिंग ये चीज़ें क्रिएट करते हैं। एक मेन्यू में, लेफ्ट मेन्यू में एक टैब क्रिएट कर दिया, यहाँ पे अपनी सारी सेटिंग्स को अब ये दिखाएगा plugin. इसके अंदर जो भी सेटिंग्स होती है, तो हमारा जो मेन पॉइंट है वो है plugins का, तो हम इस plugin की सेटिंग पे बात नहीं करेंगे। ठीक, जस्ट यहाँ वापस आते हैं plugin सेक्शन में, तो हम देखेंगे यहाँ पे हमारी लिस्टिंग आ गई। अब अगर हमें कुछ सेटिंग करनी है तो हम यहाँ से भी जा सकते हैं। कुछ plugin यहाँ से सेटिंग का ऑप्शन देते हैं, कुछ नहीं देते। ये इसका सपोर्ट आ जाता है यहाँ पे। कुछ plugin क्या करते हैं, हमारी सेटिंग्स टैब के अंदर ही ऐड हो जाते हैं, इस तरीके से काम करते हैं। अगर हम बात करें सिक्योरिटी plugins ले लेते हैं हम एक, यहाँ पे क्या करते हैं हम, यहाँ पे हमारे पास plugin होता है एक, ऐड न्यू करते हैं, इसमें ले लेते हैं हम सिक्योरिटी नहीं, ऐसा करते हैं यहाँ पे हम लेते हैं ईमेल के ले लेते हैं, जिसको बोलते हैं हम एस एम टी पी। ठीक है, एस एम टी पी। जब आप यहाँ पे सर्च करते हो कीवर्ड को तो ये आपको फाइंड करके देगा कि आपके पास कौन-कौन से plugin है एस एम टी पी के। हम क्या करते हैं, इजी डब्ल्यू पी इंस्टॉल को S easy W P S M T P को इंस्टॉल करते हैं सबसे पहले। ये भी एक अच्छा plugin है, बट ये थोड़ा सा पेड हो चुका है, तो इसीलिए इसको ज़्यादा यूज़ नहीं कर सकते हम। वैसे ये नया plugin भी आए हैं, आप भी क्या कर सकते हैं, यहाँ पे इनके एक्टिवेशन देख सकते हैं। अगर वापस जाएं हम यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या होता है, इसकी रेटिंग, कितने यूज़र इंस्टॉल कर रहे हैं, कितने यूज़र चेक कर रहे हैं, आप वो चीज़ें चेक कर सकते हो। ठीक, तो अभी एस एम टी पी के लिए बोल रहा है कि आप सेटिंग मेन्यू में जाओ, अपने एस एम टी पी को सेट करने के लिए क्लिक करते हैं तो देखो ये यहाँ पे आ जाएगा, सेटिंग में आ गया। अब सेटिंग में इसने यहाँ पे क्रिएट कर दिया। ठीक है, तो इस तरीके से कुछ plugin हम जो टैब है अपनी सेटिंग में क्रिएट कर देते हैं। तो आप इस तरीके से plugin को इंस्टॉल कर सकते हो। अब ये फ्रंट एंड पे काम कैसे करते हैं? फ्रंट एंड पे काम ये अपनी फंक्शनैलिटी के अकॉर्डिंग करते हैं। आप किस चीज़ के लिए plugin को इंस्टॉल करना चाहते हो, ये उस चीज़ का काम करते हैं। सपोज़ अगर मैं क्या करूं, यहाँ पे plugin को इंस्टॉल कर दिया और यहाँ पे लिख दिया ऐड न्यू और यहाँ पे लिख दिया हमने शॉर्ट कोड पोस्ट्स, इस इस तरीके से लिख दिया हमने, ठीक। तो ये क्या आ गया, डुप्लीकेट पोस्ट क्रिएट करता है, टेबल आ गया, डाउनलोड आ गया, रिसेंट पोस्ट और कैरोजल, ठीक है। ये इसको क्लिक कर लेते हैं एक बार, रिसेंट पोस्ट और कैरोजल का देख लेते हैं एक बार, ठीक है। इसको इंस्टॉल करते हैं और देख लेते हैं कि ये क्या प्लगइन करता है। हमारे पास इंस्टॉल हो गया, एक्टिवेट करते हैं इसको और इसकी गाइड भी हमें मिल जाएगी वहाँ पे इसके बारे में जानने के लिए। तो स्किप कर देते हैं, ठीक है। रिसेंट पोस्ट स्लाइडर है, यहाँ पे रिसेंट पोस्ट स्लाइडर में जाते हैं हम, क्या करते हैं यहाँ पे इसको क्लिक कर लेते हैं, ठीक है। अब पेजेस में चलते हैं हम। हम क्या क्या करते हैं, जो हमारा सैंपल पेज था वहाँ चलते हैं हम, ठीक है। सैंपल पेज में आते हैं, इस सैंपल पेज को एडिट करते हैं। अब जो हमारे पास शॉर्ट कोड हमने कॉपी किया है उसको क्या करते हैं हम यहाँ से एंटर करके यहाँ पे डाल देते हैं, ठीक है। एक बार देखते हैं कि होता क्या है। ये एंटर कर दिया, रिलोड किया तो क्या देखा हमने, ये देखो ये हमारी पोस्ट, जितनी भी हमारी पोस्ट थी पेजेस के ऊपर आ गई। दो पोस्ट डाली थी तो दोनों की दोनों पोस्ट आ गई। और ये जो आया स्ट्रक्चर, ये प्लगइन का स्ट्रक्चर है। आप इस शॉर्ट कोड को यहाँ से भी चेंज कर सकते हो, यहाँ डिज़ाइन वन है तो डिज़ाइन टू भी कर सकते हो, जैसा कि इसमें स्पीड पोस्ट इसमें बताया है, ठीक। बाकी आप इसका डॉक्यूमेंटेशन चेक कर सकते हो। इस तरीके से हम प्लगइन को इंस्टॉल करते हैं और एक्टिवेट करते हैं। होप दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और साथ में समझ आया होगा plugins का रिलेटेड टू बैकएंड। मिलते हैं नेक्स्ट पोस्ट में एक नई वीडियो के साथ। मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने CodeMeta चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब बटन जरूर क्लिक करें ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें।